नमस्कार दोस्तों, Ro Filter Support में आपका स्वागत है। दोस्तो आपके सामने जो वाटर प्यूरीफायर दिख रहा है, इस वाटर प्यूरीफायर का प्योर वाटर ना के बराबर आ रहा है, मतलब बूंद बूंद आ रहा है। और ये देखिएगा रिजेक्ट वाटर कितने प्रॉपर तरीके से रिजेक्ट वाटर आ रहा है। तो इस कारण के पीछे का रीज़न क्या हो सकता है, तो ये आज आपको मैं अच्छी तरह से जानकारी दे दूंगा। ये देखिएगा प्योर वाटर का पाइप, वाटर प्यूरीफायर चल रहा है, रिजेक्ट वाटर आ रहा है, लेकिन प्योर वाटर की हालत देखिएगा। थोड़ी देर बाद एक दो मिनट रुकने के बाद बूंद बूंद पानी आता है, एक दो बूंद आ जाती है। तो रिजेक्ट वाटर देखिएगा प्रॉपर तरीके से, और प्योर वाटर अभी आने लगा है थोड़ा। ये देखिएगा कितना, इस बूंद से तो कुछ नहीं होने वाला है, क्योंकि इतने बूंदे हमारे लिए काफ़ी नहीं है। एक दिन का पानी हमें इससे नहीं मिलने वाला है। इस टैंक को भरने के लिए घंटों तक लग जाएंगे अगर इस बूंद के सहारे अगर आप अपना वाटर प्यूरीफायर चलाओगे तो। तो ये देखिएगा उंगली लगाता हूँ पूरा, मैं रिजेक्ट वाटर बंद करता हूँ। रिजेक्ट वाटर बंद कर दिया तो यह कुछ नहीं, प्रेशर नहीं बढ़ा है, क्योंकि अगर बूस्टर पंप का इशू होता है तभी भी कभी कभी बूंद बूंद पानी आता है। लेकिन ये मैंने पूरा बंद कर दिया और ये देख सकते हैं पूरा की पूरा प्रेशर जो बूस्टर पंप का है वो मेम्ब्रेन के ऊपर आ गया, लेकिन फिर भी प्रेशर में कुछ सुधार नहीं है। तो इसको नीचे निकालना पड़ेगा। वाटर और इलेक्ट्रिक कनेक्शन रिमूव करना है आपको और वाटर प्यूरीफायर नीचे लेना है। तो ये एक, दो, तीन और ये चार, ये जो स्क्रू है तो ये स्क्रू आपको रिमूव करने हैं सबसे पहले, ताकि ये पीछे का ढक्कन निकल जाए। तो ये दूसरा स्क्रू। दोस्तों पानी नहीं आने की वजह बूस्टर पंप या फिर आरो मेम्ब्रेन, ये मैक्सिमम लेवल पे यही कारण होता है। ये दो चीज़ें ख़राब होती है या फिर वो प्रॉपर वर्किंग नहीं करती है। तो देखेंगे उसमें से कौन सा जो बूस्टर पंप ख़राब है या फिर आरो मेम्ब्रेन ख़राब है। सेडिमेंट कार्बन अगर प्री फिल्टर को प्रॉब्लम होता तो रिजेक्ट वाटर का भी पानी नहीं आता, ये ध्यान में रखने की बात है दोस्तों। तो ये देखिएगा ये रिमूव कर दिया ढक्कन मैंने, और अंदर दिख रहे हैं आपको प्यूरिसिस के सेडिमेंट कार्बन फिल्टर, एक ईवी लास्ट में दिख रहा है।
और ये है प्री फिल्टर, तो ये प्री फिल्टर का इन वाला पाइप लगा दिया। और ये है प्रेशर गेज, और ये प्रेशर गेज से हम क्या करेंगे, बूस्टर पंप का प्रेशर चेक करेंगे, ताकि हमें ये देखिएगा यहाँ ये जो पाइप है ना कार्बन की तरफ गया हुआ, ये बूस्टर पंप से आया हुआ है, तो ये यहाँ से रिमूव करेंगे ताकि बूस्टर पंप का डायरेक्ट प्रेशर हम चेक करेंगे। पहले प्रेशर चेक करने के बाद हमारा काम बहुत आसान हो जाता है। काम करने का जो हमारा जो आगे वाला क्या बोलते हैं जो डिसीजन है, तो ये बहुत ही आसान हो जाता है। तो ये आउट वाली पाइप पहले लगा देते हैं। ये देखिएगा प्री फिल्टर की आउट वाली पाइप लगा दी, और ताकि अपने आर ओ वाटर प्यूरीफायर में पानी एंट्री मार सके, तो ये पाइप लगा दी और ये चालू कर दिया पानी। अब वाटर प्यूरीफायर चालू करेंगे और देखेंगे, देखिएगा पानी आ रहा है। पानी का थ्रो तो बहुत बेटर लग रहा है मुझे, यानी कि बूस्टर पंप का जो आउटपुट पानी का जो थ्रो है तो ये बेटर लग रहा है। तो ये छोड़ दिया और देख सकते हैं पानी के हाइट देखिएगा, और फिर से पकड़ लिया और देखिएगा एक सौ दस पी एस I के आगे, मतलब एक सौ बीस पी एस I का आंकड़ा छू लेता है, यानी कि booster pump is well done. देख सकते हैं दूसरी बार एक सौ बीस के पास आराम से जाता है पंप, आराम से, कुछ भी दिक्कत नहीं है। इसका मतलब सीधा सीधा है कि बूस्टर पंप को आपको कुछ भी नहीं करना है। बूस्टर पंप के पहले के फिल्टर्स लगभग ओके है। फिर भी हम प्री कार्बन के बाद पानी का प्रेशर चेक करेंगे या फिर पानी कैसे किस ढंग से आता है ये भी चेक करेंगे। तो ये पाइप लगा दी बूस्टर पंप की प्री कार्बन के इन साइड में, और प्री कार्बन का आउट वाला जो पाइप है तो ये रिमूव करेंगे। कभी कभी प्री कार्बन भी ख़राब होता है, तो मेम्ब्रेन को पानी कैसे प्रॉपर तरीके से जाएगा तो ये भी चेक करना पड़ेगा हमें इस पाइप के थ्रू। ये देखिएगा लगा दिया, वाटर प्यूरीफायर चालू करेंगे। वाटर प्यूरीफायर चालू, ये देखिएगा पानी का थ्रो वैसे ही है, उसी ढंग से पानी आ रहा है। और प्रेशर भी देखिएगा कितना आता है, ये एक सौ के नज़दीक आ रहा है। देखिएगा मतलब सौ एक सौ दस पी एस I. थोड़ा फ़र्क पड़ा है, बीच में फिल्टर है, इसका मतलब थोड़ा फ़र्क तो पड़ेगा ही, थोड़ा फ़र्क पड़ा है, लेकिन बेटर है दोस्तों। एक सौ दस या फिर सौ के आगे जो बूस्टर पंप प्रेशर देता है तो ये आर ओ मेम्ब्रेन के लिए काफ़ी साबित हो सकता है। प्योर और रिजेक्ट का जो पाइप है तो ये पाइप निकालना है आपको। ये देखिएगा ये पाइप निकल गया आसानी से, और अभी रिजेक्ट वाला पाइप निकालेंगे तो ये निकल गया। और इसका ढक्कन खोलना है एक स्पैनर के थ्रू। देखिएगा पूरा ढक्कन निकल गया, अब बहुत ही आसानी से निकल गया। इसके अंदर की मेम्ब्रेन निकाल देंगे, नई मेम्ब्रेन लगा देंगे। नई मेम्ब्रेन लगाने के बाद देखेंगे कि pure water आता है क्या नहीं आता है। ये वोल्ट्रॉन की मेम्ब्रेन दिख रही है दोस्तों। वोल्ट्रॉन की मेम्ब्रेन मतलब अगर डुप्लीकेशन मेम्ब्रेन अगर उसमें है तो कुछ भी नहीं चलेगी दोस्तों, ये देखिएगा। और वोल्ट्रॉन में प्रॉब्लम क्या आता है, डुप्लीकेशन बहुत है दोस्तों। ये लेक्स प्योर यस सीरीज़ की मेम्ब्रेन है दोस्तों ये, और ये लेक्स प्योर जो ब्रांड है या फिर मेम्ब्रेन है तो ये बहुत ही बेस्ट वर्क करती है मेम्ब्रेन। हाउसिंग के अंदर थोड़ी गंदगी है और फिर चेक भी करेंगे, धोएंगे भी। ये देखिएगा दोनों भी पाइप चालू है। तो ये मेम्ब्रेन डाल दी और इस मेम्ब्रेन को डालने के बाद चेक करेंगे कि pure water आता है क्या नहीं आता है। दोस्तों वीडियो पूरा देख लीजिएगा ताकि आपके समझ में आएगा कि आपने वाटर प्यूरीफायर का pure water क्यों नहीं आ रहा है। अगर आधा अधूरा और भगा भगा की वीडियो देखते हैं तो आप गलत जानकारी के शिकार हो सकते हैं। तो इंग्लिश में इसको कहते हैं half knowledge knowledge is a dangerous knowledge. इसलिए दोस्तों आपको पूरा की पूरा वीडियो देख के पूरा जो इन्फॉर्मेशन है तो ये आपको क्या करना पड़ेगा, सीखना पड़ेगा, कलेक्ट करना पड़ेगा। तो ये देखिएगा ये मेम्ब्रेन हाउसिंग इस तरह से प्रॉपर तरीके से आपको टाइट करना है और इसको टाइट करके रिजेक्ट वाला रिजेक्ट को, प्योर वाला प्योर को, ये देखिए प्योर वाला है, और क्लैम्प में हाउसिंग फंसा देंगे। और आर ओ मेम्ब्रेन का इन वाला पाइप जो प्री कार्बन से आया है तो ये लगा देंगे।
तो ये पूरा पाइपिंग हो चुका है देखिएगा। और अब चालू करेंगे अपना वाटर प्यूरीफायर। और ये वाटर प्यूरीफायर चालू करने के बाद देखते हैं रिजेक्ट वाटर आ रहा है क्या नहीं आ रहा है। तो ये देखिएगा रिजेक्ट वाटर चालू हो गया। और अब बारी है pure water की। pure water आने में थोड़ी देर लगेगी, लेकिन दोस्तों आएगा ऐसा मुझे लगता है, क्योंकि नया मेम्ब्रेन बूस्टर पंप का प्रेशर प्रॉपर है तो पानी को तो आना ही पड़ेगा। तो अभी फ़िलहाल तो कुछ नहीं है। तो जो फिल्टर्स है आगे वाले आर ओ मेम्ब्रेन के आगे वाले भरने के लिए टाइम लगता है, तो थोड़ा पानी आने में भी टाइम लगेगा दोस्तों, इसलिए आपको थोड़ी राह देखनी है। तो रिजेक्ट वाटर ने तो पूरी रफ्तार पकड़ ली है, जो प्रॉपर रफ्तार होती है ना तो ये पकड़ ली है, लेकिन pure water की राह अभी भी देखना पड़ रहा है। आ जाओ भाई, मतलब हमारा जो ऑपरेशन है या फिर जो हमने डिसीजन लिया है रो मेम्ब्रेन चेंज करने का, ये सही है, ये साबित हो जाएगा। तो इसकी मैं क्या देख रहा हूँ, राह देख रहा हूँ इस पाइप से पानी आने की। अगर इस पाइप से पानी नहीं आता है तो जो मेम्ब्रेन का खर्चा है तो ये खर्चा पड़ जाएगा अपने ऊपर, लेकिन मुझे पूरी गारंटी है पानी आएगा ही आएगा, क्योंकि वाटर प्यूरीफायर के हर एक पहलू को मैं बखूबी नज़दीकी से पहचानता हूँ, जानता हूँ कि उसको क्या होने के बाद क्या करना पड़ेगा। तो दोस्तों पानी तो अभी तक आया नहीं, दिल की धड़कनें बढ़ा दी है, क्या होने वाला है देखिएगा। दोस्तों अगर पानी नहीं आता है प्योर का तो ये पाइप हमें निकालना पड़ेगा। ये देखिएगा, ये जो है अपने टी डी एस एडजस्टर का पानी, तो ये पानी यहाँ से देखिएगा प्योर पानी और ये मिक्स होके इस पाइप के थ्रू आए हैं अपने यूवी के पास चले गए, तो वहाँ से निकाल कर हमें देखना पड़ेगा। ये देखिएगा, और देख सकते हैं पानी आने लगा है। मैंने खोलने से पहले मैं यूवी के पहले का पाइप खोलने वाला था, यूवी को जहाँ से पानी गया, लेकिन उससे पहले ही पानी आने लगा है और प्रॉपर ढंग से पानी आने लगा रहा है। तो इसका मतलब ये है कि दोस्तों इस वाटर प्यूरीफायर की आर ओ मेम्ब्रेन ख़राब हो गई थी और ये जो मेम्ब्रेन है तो ये मेम्ब्रेन काम कर नहीं रही थी और इस मेम्ब्रेन में इस मेम्ब्रेन ने धोखा दे दिया। इतना दो तीन महीना हुआ है, ज़्यादा भी नहीं हुआ है दोस्तों इसको लगा के। तो इसका मतलब ये मेम्ब्रेन टिक नहीं पाई है दोस्तों, और टी डी एस भी बहुत कम था इनपुट का, फिर भी ये मेम्ब्रेन ने धोखा दे दिया। टी डी एस कम मतलब तीन सौ के अंदर का टी डी एस है।
तो pure water का टी डी एस देखते हैं। देखिएगा pure water का टी डी एस अगर पचास के ऊपर है तो हमें कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, उधर ही छोड़ देंगे डेढ़ सौ तक, पचास से डेढ़ सौ। ये देखिएगा अट्ठावन है तो कोई बात नहीं, अगर कस्टमर कहता है टी डी एस बढ़ाओ तो बढ़ा लेंगे, नहीं तो नो इशू। तो दोस्तों इनपुट वाटर बंद करना है, वाटर प्यूरीफायर बंद करना है, इसका जो वाटर कनेक्शन है ये हटाना है, पीछे का ढक्कन लगाना है, वाटर प्यूरीफायर को ऊपर दीवार के ऊपर हैंग करना है, प्री फिल्टर को भी है दीवार के ऊपर हैंग करना है। इस तरह से ये जो लास्ट वाली प्रोसेस है तो ये प्रोसेस फॉलो करना पड़ेगा। अंदर जो पानी वगैरह जो कुछ भी बचा है तो ये भी आपको बाहर करना है, इस तरह से देख सकते हैं। और ये तो ये जो पाइप है तो पाइप प्रॉपर तरीके से अंदर सट्टा कर लगाना है आपको, ताकि जो बाहर का ढक्कन है उस ढक्कन को लगाने में कुछ प्रॉब्लम ना हो जाए। तो ये आ गया बैक साइड ढक्कन। इस ढक्कन को फिट करेंगे, जैसा हमने निकाला था उसी तरह से ही इसको लगा देंगे, ताकि एक वाटर प्यूरीफायर हैंग करने के लिए रेडी हो जाए। ये देखिएगा, ये स्क्रू लगा दिया, दूसरा लगा दिया, तीसरा लगा दिया। इस तरह से one by one one by one आपके वाटर प्यूरीफायर के जो स्क्रू है तो ये स्क्रू आपको टाइट करते रहना है। चौथा टाइट कर दिया तो ये जो वर्क है या फिर काम है प्रॉपर तरीके से हो चुका है दोस्तों। दोस्तों ये वीडियो आपको अगर अच्छा लगा है तो लाइक कीजिएगा, नहीं है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you. तब तक मैं ये वाटर प्यूरीफायर हैंग कर देता हूँ या फिर लटका देता हूँ दीवार के ऊपर, और प्री फिल्टर भी लटका दे देकर लटका कर उसको अपना जो वाटर कनेक्शन है, water connection electric connection proper तरीके से जैसे निकालते समय था वैसे ही हम कर देंगे। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you.